हेलो एवरीबॉडी, इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे jio financial services limited के बिजनेस के बारे में एंड इस कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स को भी डिस्कस करेंगे। देखिए, jio financial services जो है यहाँ पे चार मेजर वर्टिकल्स के अंदर है, being loans, insurance broking, payment solutions and payments bank. तो ये चार मेजर वर्टिकल्स है एंड ये जो कंपनी है यहाँ पे एक्सपैंड करना चाह रही है further into stock broking. Recently कुछ आर्टिकल्स भी आए थे जहां पे पता चल रहा था कि कंपनी जो है ब्लैक रॉक के साथ में टाई अप कर रहे हैं। ब्लैक रॉक अगर आप नहीं जानते तो it is one of the biggest investment management companies in the world and इनका जो एयूएम है वो 9 लाख करोड़ यूएसडी से भी ज्यादा है। तो आप डेफिनेटली देख सकते हैं कि जिनके साथ में टाई अप हो रहा है उनको बहुत अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। इंडिया के अंदर ये जो मार्केट है बहुत ही तेजी से ग्रो कर रही है, स्पेशली यूजर बेस बहुत तेजी से ग्रो कर रहा है। लोग जो है धीरे-धीरे रियलाइज कर रहे हैं कि यहाँ पे एफडी से ज्यादा यील्ड जो है मार्केट्स के अंदर बन रहे हैं एंड इवेंचुअली यहाँ पर जो एक शिफ्ट है वो हमें देखने को मिल रहा है। पहले हम लोग आज से अगर हम लोग 10 साल 15 साल पहले की बात करें तो लोग एस आई पीज को डिस्कस तक नहीं करते थे। आज अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे काफी सारे जने जो है यहाँ पे एक्सपोजर ले रहे हैं। इनफैक्ट रिसेंटली इंडिया में 50 लाख करोड़ का एयूएम जो है कंबाइंड म्यूचुअल फंड्स ने हिट किया था। तो आप डेफिनेटली देख सकते हैं कि मार्केट के अंदर जो ग्रोथ है वो तो एक्सपोनेंशियल है एंड यहाँ पे जियो जो है वो नोन है कि वो मार्केट में आते हैं एंड उसे डिसरप्ट करते हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर जियो का मूव क्या रहेगा वो देखने के लिए हर कोई बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड है। बात करते हैं सबसे पहले हम लोग यहाँ पर कंपनी के वैल्यूएशंस की। काफी सारे जने ये कह रहे थे कि कंपनी का जो पीई है वो दो ढाई हजार के स्टॉक पीई पे है and the valuations are ridiculous. तब भी मैं आपको ये चीज कहता था कि यहाँ पर जो इसके एसेट्स हैं अगर आप वो देखेंगे तो वो 1,33,000 करोड़ के हैं। तो वहीं से जो है यहाँ पे स्टॉक का पी डिराइव हो रहा है। एंड अभी जब हमें सेल्स फिगर देखने को मिली तो स्टॉक का पी इवेंचुअली काफी तेजी से कॉन्ट्रैक्ट हुआ because यहाँ पे ईपीएस जो है वो ढाई तीन रुपए के आसपास आया। बात करते हैं यहाँ पर अब हम लोग इस कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स के बारे में, उससे थोड़ी सी ज्यादा क्लैरिटी भी हमें मिल जाएगी। देखिए, कंपनी ने 418 करोड़ के सेल्स करे एंड यहाँ पे 300 प्लस करोड़ का नेट प्रॉफिट बनाया, 77% तक के मार्जिन्स बनाए। अभी जो कंपनी का बिजनेस है ना वो प्राइमरली यहाँ पर बी टू बी साइड पे है एंड यहाँ पे कंपनी जो है इस समय पे पार्टनर अप कर रही है मल्टीपल बिजनेसेस के साथ में एंड अभी वो जो रिटेल सॉल्यूशंस है वो प्रोवाइड नहीं हो रहे हैं जितना अभी नजर आता है। तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज है। यहाँ से नए प्रोडक्ट्स आएंगे या फिर यहाँ पे पता चलेगा कि कंपनी किस सेक्टर के अंदर ग्रो करना चाह रही है, तो जो है थोड़ी सी ज्यादा क्लैरिटी मिलेगी इन टर्म्स ऑफ सेल्स। तो वो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। साथ ही में हम लोग जियो फाइनेंशियल के अराउंड एक डिटेल Business Analysis भी लाने वाले हैं अपने चैनल पे, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एनुअल लेवल पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 1850 करोड़ के आसपास के सेल्स हमें देखने को मिले एंड बाकी सारी फिगर्स भी जो है वो आपके स्क्रीन पर आ रही होंगी। अब आपके स्क्रीन पर इस कंपनी का अपडेटेड शेयर होल्डिंग पैटर्न आ रहा होगा। हमने सोचा इस डेटा पॉइंट को आपके लिए ऐड किया जाए। But with that said, I really hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना and I will see you guys in the next one.